तंपूर भारत वासियों को नाग पंचिमी की बहुत बहुत हार्दिक बठाई सुब कामनाय पहुचे आपके सभी मनों कामनाय आसानी से पूर हो जैहिन जै भारत नमस्कार मैं हूँ लालचन सोनी आज सुबर टाइंस में आप सभी का स्वागत है आप देख रहे हैं सिधे बारा बंकी रिमजिम बारिस तेजी के साथ हो रही है इस वक्त आप लखनों के आसपास जिलों में बारिस ही बारिस देखनी को मिला है जैसे की बारा बंकी अयुध् और बारिश तेजी के साथ हो रहा है इस गाउं के किसानों को काफी लाब इस बारिश से मिल ला है क्योंकि धान की फसल इस वक्त बहुत तेजी के साथ धरा भरा जहां जिस तरह से जो है जब जब आकास में पानी धरती पर गिरता है तब तक किसानों की फसल और या हरी भरी हो गया था अत्यादिक मातरा में किसान भाई खुश नहीं थे और अब जो है जिस तरह से धीरे-धीरे बारिस रही है क्योंकि पानि का सहारा सभी किसान भाईयों को होता है चाहे बड़े किसान हो मजब्ल मजबले हो या गरीब हो कोई भी जब तक बारिस प्राकितिक का नहीं होता है तब तक उनकी धान की फसल सही डंग से नहीं हो पाता है क्योंकि धान की फसल ही ऐसा पानी की ओसकता होती है तो इस वक्त सावन का महिना लगबग जिसे आप बता दूँ कि इसमें बारिस अधिक होती है लेकिन इस बारिस अधिक न हरा भरा हरियाली युक्त खेतों में या हरी भरी देखने को मिला है वैसे इस समय भगवान प्राकितिक बारिस का जिस तरह से समय समय पर कर रहे हैं लेकिन गर्मी उमस का भी या बहुत जादा है रात हो या दिन हो उमस गर्मी का त्याधिक मातरा में देखने को मिला है सभी ब बारिस हो जाता है लेकिन इसका फरक कुछ नहीं पड़ता है क्योंकि अब आरिस का समय है तो समय से बारिस होती है लेकिन बारिस का जो आप देखते हैं वैसी की वैसी ठंड़क मिलता है जब बारिस होती है उस वक्त भले ही ठंड़कती को लगता है मनुस्तों को लगता है ले अधियर भी कभी आती है कभी जाती है ये सब मौसम बनी होइए और इस वक्त बारा बंकि में जिम जिम जमा जम बारिश बरसाथ हो रही है और इस बारिश से लोगों को काफी लाब मिल लएavat और या किसान भाई को खास दोर से और फुरा थंदक पन लोगों को मिलती है तो बारिस होना भी प्राकितिक का या सौंद्री है और या सौंद्री करण के साथ साथ हम सभी को हरा वरा और प्राकितिक पर दूसर को भी नश्ट करती है और हम सभी लोग पर दूसित हवाओं को जिस तरह से दूसित बना देती है उस तरह से प्रयावरण को बचाना हम सभी का काफी लाबडायक होता है तो आईए हम सभी लोग इस बारिस का लुप लें यदि आप असनान अभी तक नहीं किये हैं तो आप छट पर पहुँच जाएए और असनान आप जरूर करें क्योंकि असनान करेंगे बारिस के पानी से तो आपके दाने और आप सिहत मन्द रहेंगे तो इस वक्त धान की रुपाई भी है और आपके सिहत को भी काफी ख्याल प्राकिती ने रखा है हरा रहत रूज ऐसा ठंडक मिला है और या उमस इस वक्त थोड़ा कम है लेकिन उमस है तो तीन साड़े तीन बज रहा है आदा घंटा हो गया बारिस का जमा जम बारिस हो रह बारिस के मौसम में की अधिक से अधिक लोगों को बढ़ती और आते जाते मौसम का भी ख्याल रखें और अपने सिहत का भी सिहाल रखें तो बारिस का लुप्त लीजिए और किसान भाई अपने खेतों को आनंदित के साथ हरी भरी और धान की रुपाई जिस तरह से धान की इस वक्त जो है बिजदार में पड़ी हूँ है और हरी भरी खेतों में धान की जो है फसल तैयार हो रहा है। और बाली आना बाकी है। जो है पीला पन से अब थोड़ा जो है बचा हो जाएगा। और इसका भी आप ख्याल लखें तो आप अपनों का विशेज ख्याल लखें बस हम यहीं तक फिर हम आप से मिलते हैं किसी मुटेसाथ तब तक अपना ख्याल परिवार देशा ख्याल लखें जैहिन जैभरत चैनल को सब्सक्राइब लाइक करें और आइकोन को जरू दमाएं ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेस मिल जाए धन बात